दोस्तों बात करेंगे अभी बिहार में जितने भी सरकारी हॉस्पिटल होंगे, सभी सरकारी हॉस्पिटल में चार चार डाटा एंट्री ऑपरेटर की बहाली निकाली गई है। इसके ऊपर हमने पिछले ही वीडियो में जानकारी शेयर किए होंगे कि आप लोग को किस तरह से इस पे आवेदन करना है, कहाँ पे जाना है। तो इसमें काफ़ी सारे छात्रों का स्पेसिफिक कमेंट आ रहा था कि ये फेक है लेटर, इस पर कोई ज्वाइनिंग नहीं हो रहा है, बिल्कुल ये फेक है। तो जिनको भी ये फेक लग रहा है तो आप वीडियो छोड़ के जा सकते हैं, बाकी आप अच्छे जानकार आदमी से सलाह लीजिए इसके बारे में, इस लेटर को उसके पास शेयर कीजिए और उसे जानकारी लीजिए क्या ये फेक है या मतलब रियल है, इसके बारे में आप जानकारी ले सकते हैं। बाकी आप लोग को हम पिछले वीडियो में जानकारी दिए होंगे कि ये लेटर 20 मार्च 2024 को ही प्रकाशित किया गया था, लेकिन इस पर ज्वाइनिंग अभी 15 दिन से स्टार्ट है, ठीक है। और काफ़ी सारे छात्र जो है इस पर ज्वाइनिंग भी ले चुका है। और इसमें आप लोग को बता दूं कि काफ़ी सारे ऐसे डिस्ट्रिक्ट है जहां पर सीट भी फुल हो चुका है। एक बात आप लोग को क्लियर कर दूं यहाँ पे कि इसमें आप लोग का जॉब जो लगने वाले वो सेटिंग पे लगने वाले है, ये आप लोग कन्फ्यूजन दूर कर लीजिएगा। अगर आपके पास सेटिंग के लिए सेटलमेंट है तो आप इस वीडियो को देखिए, आपको स्टेप बाय स्टेप सभी जानकारी, जॉब कैसे लेना है, सभी जानकारी आपको इस वीडियो में शेयर कर देंगे। मतलब समझ सकते हैं कि अभी बिहार में जो भी कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड जॉब है वो ज़्यादातर सेटलमेंट पे होता है, ठीक है। दो परसेंट ही आप लोग एग्जाम देकर मतलब क्वालिफाई कर सकते हैं, बाकी आप लोग एग्जाम देकर क्वालिफाई भी करते हैं तो किसी कारणवश आपको वहाँ पे मतलब रिजेक्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। तो जो भी मतलब कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड जॉब है ज़्यादातर वो सेटिंग पे होता है, ठीक है। तो ये मतलब कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड जॉब है और इसमें आप लोग को जॉब लगता है तो ऐसा नहीं है कि आप लोग को मतलब दो मंथ या छः मंथ साल भर काम करने के बाद वहाँ से भगा देंगे, ऐसा नहीं है। जैसे आप लोग समझ सकते हैं कि बेल्ट्रॉन से ही अगर आप लोग क्वालिफाई करके जाते हैं तो कल के डेट में उर्मिला से ही आप लोग को ज्वाइनिंग लेटर रिसीव करना पड़ता है। तो ऐसा नहीं है कि आप लोग जहाँ पर आप लोग का पोस्टिंग मिलता है तो छः मंथ या साल भर काम करने के बाद आप लोग को सेवा वापसी कर देता है, ऐसा नहीं होता है। आप लोग को धीरे धीरे जो है साठ साल परमानेंट ही कर दिया जाता है, ठीक है। तो ठीक उसी प्रकार ये जॉब है। अभी मतलब बिहार में जितने भी सरकारी अस्पताल है सभी अस्पताल में ये भर्ती चालू हो चुकी है और काफ़ी जगह ऐसे है जहाँ पर सीट भी फुल हो चुका है। तो यहाँ पे समझ लेंगे, मतलब यहाँ पे जानकारी दी गई है कि चार चार डाटा एंट्री ऑपरेटर की अभी ज़रूरत है। तो आगे समझ लेंगे कौन कौन सी मतलब जगह पे डाटा एंट्री ऑपरेटर जो है फुल हो चुका है। और आप लोग को बता दूं कि सबसे पहले इसमें आप लोग को रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। रजिस्ट्रेशन के लिए कोई भी लिंक प्रोवाइड नहीं किया गया है। सबसे पहले आप लोग को ऑफलाइन के माध्यम से जाके रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। रजिस्ट्रेशन जो करेंगे यहाँ पे समय लेंगे कहाँ पे जाना है, डिस्क्रिप्शन में वैसे हम लिंक दे दिया हूँ कि कहाँ पे आप लोग को जाना है, ठीक है। और एक मतलब समझ सकते हैं पटना में जाएंगे, एक सर्विस प्रोवाइडर है, बहुत सारे टेंडर ऐसे मतलब कंपनी है जो टेंडर ले रखा है, ठीक है। लेकिन ये जो है ये भी टेंडर एक कंपनी ने ले रखा है। सबसे पहले उसमें जाके आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, टाइपिंग देना पड़ेगा, उसमें क्वालिफाई हो जाते हैं तो आगे की जो प्रक्रिया है ज्वाइनिंग की प्रक्रिया वो उर्मिला कराएंगे, ठीक है।
स्वास्थ्य विभाग से काफ़ी सारे मतलब कर्मचारी जो है अभी कार्यरत है उर्मिला से, तो मतलब समझ सकते हैं एक सर्विस प्रोवाइडर है पटना में, आगे हम जानकारी दे देंगे। वहाँ पे आपको पहुँचना है डॉक्यूमेंट लेकर के, एडिसिया का सर्टिफिकेट, इंटर मैट्रिक का सर्टिफिकेट, मतलब अंक प्रमाण पत्र जो है, मतलब आपको मार्कशीट लेके जाना पड़ेगा, कास्ट सर्टिफिकेट, रेसिडेंटल इनकम, जितना डॉक्यूमेंट आप Beltron के लिए मतलब फॉर्म भरे होंगे उतना डॉक्यूमेंट आप लोग को लेके जाना पड़ेगा। वहाँ पे आप लोग को रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। तो यहाँ पे समझ सकते हैं इस तरह से आपको फॉर्म मिलेगा। वहाँ पे आप इस फॉर्म को सबमिट करेंगे, उसके जस्ट 10 या 15 मिनट के बाद आप लोग को मतलब एक टाइपिंग होंगे। अगर आप लोग टाइपिंग में फेल हो जाते हैं तो टाइपिंग में हिंदी में आपको 15 चाहिए और इंग्लिश में 20 चाहिए। अगर टाइपिंग में फेल हो जाते हैं तो मतलब आप लोग को वहाँ पे 10 दिन या 15 दिन ट्रेनिंग देंगे, ठीक है। और इसका एग्ज़ाम जो होने वाले हैं मतलब समझ सकते हैं 6 जून 2024 का एग्ज़ाम होने वाले हैं। तो इसमें रजिस्ट्रेशन करेंगे और आप लोग और उसके बाद टाइपिंग देंगे वहाँ पे। अगर आप लोग टाइपिंग में पास हो जाते हैं तो वहीं से आप लोग को मेरिट बन जाएंगे 6 जून 2024 का जो एग्ज़ाम होंगे उसमें इच्छुक होने के लिए, मतलब फाइनल एग्ज़ाम में पहुँचने के लिए आपको वहीं पे सेलेक्ट कर लिया जाएगा। अगर आप लोग 15 और 20 का टाइपिंग स्पीड नहीं मार पाते हैं तो उसके बाद वहाँ पे 8 दिन और 10 दिन वहाँ पे ट्रेनिंग देंगे टाइपिंग का, ठीक है। काफ़ी सारे छात्र वहाँ पे ट्रेनिंग ले रहे हैं अभी, तो वहाँ पे आप लोग को ट्रेनिंग दिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद 6 जून 2024 का जो फाइनल एग्जाम होंगे उसमें शामिल किया जाएगा। वहाँ पे अगर आप लोग क्वालिफाई कर जाते हैं तो ऐसा नहीं है कि आप लोग को ज्वाइनिंग मिल जाएगा। उसके बाद वहाँ पे 6 जून का अगर आप लोग क्वालिफाई कर जाते हैं तो उसके बाद आप लोग को सेटलमेंट की जो मतलब पेमेंट है तो यहाँ पे हम टाइप कर देते हैं, इतना आप लोग को लगने वाले हैं, ठीक है, इतना आप लोग को लगने वाले हैं, ठीक है, तभी आप लोग को ज्वाइनिंग मिलेगी। इतना देते हैं तभी आप लोग को ज्वाइनिंग होंगे। तो जो इच्छुक है तो इसमें काम कर सकते हैं। मेरे अनुसार से मतलब समझ सकते हैं कोई भी प्रॉब्लम होने वाले नहीं है। Beltron डाटा एंट्री ऑपरेटर की जितना सैलरी है ठीक उसी प्रकार इसमें भी सैलरी रहने वाली है, ठीक है। अगर आप लोग करना चाहेंगे तो कर सकते हैं। बाकी आगे मतलब जो है हर एक साल 10% सैलरी जो है इंक्रीज होते रहता है, ठीक है। और स्टार्टिंग में आप लोग को 17,000 ऐसे कुछ रुपया सैलरी मिल जाएंगे जीएसटी काट करके। वैसे 24,000 सैलरी है, जीएसटी और मतलब ईएससी और अदर अलाउंसेस पीएफ ये सब काट के आपको 17,000 कुछ रुपया ऐसे मिल जाएंगे, ठीक है। तो अगर आप इच्छुक है तो कर सकते हैं, ठीक है। कहाँ पहुँचना है तो डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दे रखा है, वहाँ पे सबसे पहले पटना जाएंगे, पटेल नगर जाएंगे, पटेल नगर जाने के बाद राजीव नगर जाएंगे तो वहाँ पे एक सर्विस प्रोवाइडर है, कंपनी है, वहाँ पे जाएंगे, रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, उसके बाद वहीं पे टाइपिंग देना पड़ेगा। अगर आप लोग क्वालिफाई करते हैं तो ठीक है, नहीं करते हैं क्वालिफाई तो ट्रेनिंग दिया जाएगा, या आप घर पे भी आके मतलब टाइपिंग सीख सकते हैं। और बाकी 6 जून 2024 का जो एग्ज़ाम होंगे आपका एडमिट कार्ड जो है वो ईमेल पर आ जाएंगे, फिर आप लोग मतलब फाइनल एग्जाम में भाग ले सकते हैं। वहाँ पे क्वालिफाई करते हैं तो सेटलमेंट की बात होगी, उसके बाद आप लोग को जहाँ पे मतलब आपके डिस्ट्रिक्ट में सीट खाली होगा तो वहाँ पे आप लोग को ज्वाइनिंग करवा देगा। तो ये प्रोसेस है आप लोग का, ठीक है। तो ये आप लोग ध्यान में रखिएगा, ये मतलब सेटलमेंट जॉब है।
तो यहाँ पे हमने सभी जानकारी दे चुके हैं। बाकी आप लोग इस पीडीएफ को हमारे टेलीग्राम से भी डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे देख सकते हैं मतलब अड़तीसों जिला का जो है यहाँ पे मेंशन किया गया है कि कहाँ पे कितना सीट खाली है। तो अकॉर्डिंग इसके अकॉर्डिंग जो है आप अपने डिस्ट्रिक्ट में चेक कर लेंगे और आप लोग जॉब लेना चाहेंगे तो आप उस दिए गए मतलब डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उस लोकेशन पे जाके आप रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। छः जून से पहले इतना तक अभी डेट है। जिस तरह से समझ सकते हैं, कुछ दिन पहले सुने होंगे कि अभी जितने भी बिहार में सरकारी मतलब स्कूल है उसमें जो है डाटा एंट्री ऑपरेटर की बहाली निकाली गई है सोलह हज़ार सैलरी पे है। तो उसमें काफ़ी सारे छात्र जो है ज्वाइनिंग कर चुके हैं। तो वो ज्वाइनिंग जो किया है तो मतलब सेटलमेंट पे ज्वाइनिंग किया, ऐसे नहीं मतलब वो एग्ज़ाम दिया और मतलब पास कर गए और ज्वाइनिंग मिल गया। एक ऐसा ही कॉन्टैक्ट बेस्ड जॉब है Beltron. तो Beltron में ही एक ऐसा प्रोसेस है कि आप लोग एग्ज़ाम देकर क्वालिफाई करते हैं तो फ्री में आप लोग को ज्वाइनिंग मिल जाएंगे। बाकी बहुत सारे ऐसे मतलब थर्ड पार्टी एजेंसी है जो आपको सेटलमेंट करके ही जॉब देंगे। तो हमने मतलब काफ़ी सारे जानकारी इस वीडियो में दे चुके हैं, और भी कोई जानकारी चाहिए तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। धन्यवाद।